नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सक्षम चौबे। स्वागत है आपका हमारे चैनल Saksham Ayurveda में। हमारा आज का टॉपिक है इंट्रोडक्शन ऑफ टॉक्सिकोलॉजी। इसमें अभी हम आयुर्वेदिक पोर्शन पढ़ेंगे जिसमें अगद तंत्र का इंट्रोडक्टरी पार्ट आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आयुर्वेद के आठ अंग होते हैं, काय, बाल, ग्रह, ऊर्ध्वांग, शल्य, दंष्टा, जरा, वृषान। उसमें से जो दंष्टा चिकित्सा होती है उसके अंतर्गत हम जो पढ़ाई करते हैं वो अगद तंत्र के अंतर्गत आता है। अगद तंत्र की उत्पत्ति देखें तो अगद तंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, अगद प्लस तंत्र, जिसमें अगद वर्ड भी दो शब्दों से मिलकर बना है, आ प्लस गद। इसमें से गद का अर्थ होता है विष, विष के अपोजिट जो काम करे वो हुआ अगद। इसकी हम निरुक्ति देखें तो रोग व्याधि गद आम्या, अमर कोश का ये कोटेशन है। अमर कोश के अनुसार भी व्याधि को गद कहा गया है, ये व्याधि को ही गद कहते हैं। तंत्र, तंत्र क्या होता है? तंत्र्यते विस्तार्यते ज्ञानम अनेन इति तंत्रम, जिससे ज्ञान का विस्तार होता है उसे तंत्र कहा जाता है। जिसके द्वारा शरीर की रक्षा की जाए उसे भी तंत्र कहते हैं। इस प्रकार से अगद तंत्र की डेफिनेशन क्या हुई? रोगों के प्रतिकार करने की विधाओं का विवेचन करने वाले शास्त्र को अगद तंत्र कहा जाता है। व्यवहार की भाषा में कहें तो अगद तंत्र आयुर्वेद की उस शाखा को कहते हैं जो प्राणियों के विभिन्न विषयों से रक्षा कर उन्हें आरोग्य प्रदान करती है। अगद तंत्र की परिभाषा की बात करें तो सुश्रुत संहिता में आचार्य सुश्रुत कहते हैं, अगद तंत्रम नाम सर्प कीटा लूता मूषक आदि दष्ट विष व्यंजनार्थम विविध विष संयोग उपशमनार्थम च। अर्थात अगद तंत्र उसका नाम है जिसमें सांप, कीट, लूता, मूषक इन सब के विषों का, दंश का उपशमन जिसमें करते हैं उस तंत्र को अगद तंत्र कहा जाता है। हारीत संहिता में हमें कोटेशन मिलता है, सर्प वृश्चिक लूता नाम विषोपशमनी तुया सा क्रिया विषतंत्रम चा नाम प्रोक्ता मनीषी भी। अब हम देखेंगे अगद तंत्र के पर्याय। आचार्य चरक ने इसे विष गर विष गर वैरोधिक प्रशमन नाम से बोला है। ये कोटेशन हमें याद कर लेना चाहिए। अष्टांग हृदय में मैंने बताया था कि दंष्टा चिकित्सा के अंतर्गत अगद तंत्र आता है। अमरकोश में जांगुलिक चिकित्सा कहते हैं। जांगुली का अर्थ होता है जो सांपों को पकड़ता है और इसकी चिकित्सा को जांगुलिक चिकित्सा कहते हैं। कुछ शास्त्रों में इसे नाकुली चिकित्सा भी कहा जाता है, कुछ शास्त्रों में विष चिकित्सा या विषतंत्र नाम से। अब हम देखते हैं अगद तंत्र का इतिहास। दोस्तों, हमारे शास्त्रों में यदि हम अथर्ववेद, महाभारत, रामायण इन सब शास्त्रों को उठाकर देखें तो कई ऐसी घटनाएं आती हैं जिससे हमें पता चलता है कि उस समय अगद तंत्र और खास करके आयुर्वेद का बहुत अच्छा स्कोप था उस समय। तो हम देखते हैं अथर्ववेद में। अथर्ववेद में अठारह प्रकार के सर्पों की जातियों का वर्णन किया गया है। विष प्रतिविष यानी पॉइजन और एंटीटोड का वर्णन किया गया है। गरुड़ मंत्र का वर्णन है और विषग औषधियों का वर्णन है। फिर हम देखते हैं श्री रामायण में। रामायण में सर्पदंश की चिकित्सा में वन औषधि के प्रयोग के बारे में वर्णन आता है। जब राम, जब लक्ष्मण जी को नागपाश में बांध लिया गया था उस समय अगद चिकित्सा ही की गई थी वहां पे। महाभारत की बात करें तो उसमें राजा नल में प्रमाणित मात्रा में दंश कराकर व्याधि क्षमत्व यानी इम्यूनिटी डेवलप कराने का वर्णन मिलता है। तक्षक और काश्यप की संभाषा में विष वैद्यों का उल्लेख भी मिलता है। अग्नि पुराण और गरुड़ पुराण में विष और उसकी चिकित्सा का वर्णन मिलता है। कौटिल्य अर्थशास्त्र यानी आचार्य चाणक्य के अर्थशास्त्र में विष कन्या का वर्णन मिलता है।
आयुर्वेदिक ग्रंथ देखें जिनमें चिकित्सा का वर्णन मिलता हो, अगत का वर्णन, ऐसे ग्रंथ हैं चरक संहिता, इसमें तेईसवें और चौबीसवें अध्याय में, सुश्रुत संहिता के कल्प स्थान में, अष्टांग संग्रह के उत्तर तंत्र में, अष्टांग हृदय के उत्तर तंत्र में, काश्यप संहिता में एक अध्याय और काश्यप संहिता गौतम तंत्र के केरलीय परंपरा से बना हुआ है। इसमें संपूर्णतः अगत तंत्र के लिए ही यह शास्त्र समर्पित है। अब हम देखेंगे अगत तंत्र का प्रयोजन। तो दोस्तों, अगत तंत्र का प्रयोजन है विष रहित स्वस्थ प्राणी की कामना और विषयुक्त प्राणियों के कष्ट का ज्ञान व निराकरण करना। इन दोनों ही प्रयोजन से अगत तंत्र का प्रयोजन बनता है। तो इसी के साथ हमारा अगत तंत्र का इंट्रोडक्टरी पार्ट खत्म हुआ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।